Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आज के दिन हम रीडिंग करेंगे कि ये महीना आपके लिए किस तरह का जाने वाला है, क्या एंजल ब्लेसिंग्स आपको मिल रही हैं, किस तरह से आप उन ब्लेसिंग्स को रिसीव कर सकते हैं, किस तरह से आप उन चीज़ों के लिए और भी ज़्यादा ग्रेटिट्यूड दिखा सकते हैं। एक्सेप्ट करना होगा उन ब्लेसिंग्स ब्लेसिंग्स को आपको, तो बिल्कुल उसके लिए तैयार भी होना होगा। उसमें क्या बाधाएं हो सकती हैं उनको देखेंगे और उनका क्या निवारण है उसको देखेंगे। तो आज की रीडिंग रहेगी कुछ इस तरह की। आपके सामने रखे हैं यहाँ पे तीन कार्ड, वीडियो पॉज करके इत्मीनान से आप चुन लीजिएगा। वैसे आपने थंबनेल में देख लिया होगा, हैप्पी थॉट्स का यहाँ पे मैसेज है, हैप्पी सरप्राइज का यहाँ पे मैसेज है, थैंकफुल का यहाँ पे मैसेज है। वन टू थ्री से चुन सकते हैं, कार्ड वाइज चुन सकते हैं, कलर से चुन सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगे। एक से ज़्यादा की रीडिंग सुनना चाहें तो बिल्कुल सुनिएगा, हो सकता है कुछ मैसेजेस कुछ ब्लेसिंग्स आपके लिए उसमें भी हों। और अगर आप पूरी रीडिंग सुनना चाहते हैं तो भी आपके पास फ्री बिल है, आप उसे सुन सकते हैं। तो ज़रूर देखिएगा अगर आपको पूरी रीडिंग सुननी हो, दो पाइल सुनने हो, और अगर आपको लगता है कि एक में आपके लिए कोई मैसेज नहीं है तो आप दूसरे को ज़रूर सुनिएगा जिसके प्रति आप थोड़े से आकर्षित हो रहे हो या जिसको आपने इग्नोर कर दिया हो। हो सकता है कि आपकी रीडिंग उसमें हो। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं, आपसे आपकी मेल पे कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप चाहें तो इंस्टाग्राम के अकाउंट को फॉलो भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको कुछ ना कुछ ऐसी अफर्मेशन या विजडम के लिए कुछ ना कुछ ऐसा मिलता रहता है जिससे आपकी कोई ना कोई हेल्प भी होगी। तो अच्छा लगे तो जरूर फॉलो कीजिएगा। और आइए देर ना करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग को कार्ड नंबर वन के साथ में। वेलकम कार्ड वन, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो जिन लोगों ने भी हैप्पी थॉट्स का मैसेज चुना है तो सबसे पहले तो इस कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। ये ये कार्ड ये कार्ड आपसे कह रहा है कि आपको जिस वक्त भी इस पूरे महीने में आपको ऐसा लगे कि आपको कुछ भी डाउन फील हो रहा है या आप अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं, तो ऐसी मेमोरी के बारे में, ऐसी चीज़ों के बारे में सोचिएगा जो कि आपके चेहरे पे मुस्कान ले आ पाएँ, जो कि आपको मुस्कुराने पे मजबूर करें या जिनको सोचकर आप खुश हो जाएं। वो आपकी लाइफ की कोई सी भी मेमोरी हो सकती है, ऐसी कोई भी मेमोरी जिसने आपको लाइफ में कभी ग्रोथ दी हो, कभी हैप्पीनेस दी हो, कभी आपको अचानक से हंसा दिया हो। वो कोई आ, कोई आपके लिए कोई मेमोरी भी हो सकती है, कोई ऐसा पल भी हो सकता है, कोई ऐसा वीडियो हो सकता है, कोई ऐसी पिक्चर हो सकती है जिसे देख के आपका मुस्कुराने का मन किया हो। तो ज़रूर अगर आपको कुछ भी ऐसा लगे कि आपको डाउन फील हो रहा है पूरे मंथ में कभी भी, तो आपको अपने लिए सिर्फ हैप्पी थॉट्स को चुनना है और अपने अपना जो भी आपके मन के अंदर चल रहा है ना उसको उसी वक्त आपको शिफ्ट करना है। ये महीना कहीं ना कहीं ना आपके लिए दूर की चीज़ें सोचने के लिए रहेगा, यानी कि कुछ कुछ प्लानिंग करने का ये महीना मुझे आपके लिए दिखाई दे रहा है। थोड़ा ना चीज़ों को आपको इस महीने एक ना ऊपर वाले व्यू से देखना चाहिए, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ एक हेलीकॉप्टर व्यू से देखना चाहिए, यानी कि अगर आप अगर आप पहली मंजिल पे हैं तो उतना ही देख पाएंगे जितना पहली मंजिल से दिखता है। अगर आप छत पे हैं तो आप बहुत दूर तक की चीज़ें भी देख सकते हैं। तो इस इस आने वाले महीने में आपको यही करना है। अगर आपको कोई भी चीज़ परेशान करती है तो हमेशा जैसे कि वो यूनिकॉर्न बैठे हैं वहाँ पर और पिक्चर में देख रहे हैं वहाँ पर उगते हुए सन को, तो आपको भी यही करना है। आपको सिर्फ पॉजिटिव चीज़ों की तरफ ही फोकस अपना इस महीने रखना होगा। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, बिल्कुल आपके लिए सब खूबसूरत चीज़ है, कोई ऐसी जो कि ख़त्म हो रही है। हालांकि इसमें पेन है, लेकिन पिछले काफ़ी समय से जिन चीज़ों में आप पेन में चल रहे थे, जिन चीज़ों में आप परेशान थे, आपके लिए कुछ चीज़ें इस महीने में ख़त्म होने वाली हैं और आप अपनी अथॉरिटी में आने वाले हैं। बहुत खूबसूरत बात है, ये बहुत खूबसूरत ब्लेसिंग्स है आपके लिए एंजल्स की तरफ से, जिसमें जिसमें आप अपनी अथॉरिटी में आएंगे, जिसमें आप ना अपने लिए कुछ चीज़ें करेंगे। ये ये चीज़ें आपके लिए ना हो सकती हैं कि ये फर्स्ट वीक से लेकर आपके पंद्रह दिन जो शुरू के हैं उनमें ही कोई ना कोई चीज़ ऐसी हो जिसमें ना आपके लिए चीज़ें चेंज होनी शुरू हो जाएं, चीज़ों में बदलाव आना शुरू हो जाए। ये आपकी लाइफ का कोई सा भी एरिया हो सकता है। तो देखिए ये एरिया आपका कोई सा भी हो सकता है, ये आपको ही अपने विजडम से देखना होगा कि वो लाइफ का कौन सा एरिया है जिसमें आपके लिए बदलाव आ रहे हैं, जिसमें आपके लिए चेंजेस आ रहे हैं। हालांकि ऐसा शायद पिछला काफ़ी समय है जिसमें ना आप, आपने दर्द या पेन में बिताया है, लेकिन वो चीज़ें आपके लिए चेंज हो रही हैं। अपनी अथॉरिटी में आने वाले हैं, अपनी कुछ चीज़ों को पंक्चुअलिटी से करने वाले हैं। अपनी लाइफ में एक हैप्पीनेस को फील करने के लिए आप बिल्कुल उन चीज़ों को आप चेंज करेंगे जिन्होंने पिछले काफ़ी समय से ना आपको दुखी कर रखा था। आपके लिए ये ये फैमिली की हैप्पीनेस भी है और ये आपके लिए फाइनेंशियल मैटर भी है। आपकी लाइफ में जो आपकी लाइफ में जो ब्लेसिंग्स आ रही हैं ना, वो आपके फाइनेंशियल और आपके ना फैमिली लाइफ में, आपके रिलेशनशिप में आ रही है। रिलेशनशिप में यहाँ पे कह रही हूँ वो रिलेशनशिप जो कि आपका अपने परिवार के साथ है, जो जो परिवार में रहते हैं, एक जगह रहती हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए शादी की बात हो सकती है, कुछ लोगों के हो सकते हैं रिश्ते पक्के हो रहे हों, कुछ लोगों की चीज़ें आगे चल रही हों, इस तरह की चीज़ भी है यहाँ पे। इनकी कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में ना पेन से निकल कर आगे चीज़ों को बदलने की बात कर रहा है ये महीना। साथ ही साथ यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि जिन भी चीज़ों को आप चेंज करना चाहते हैं, जिस तरह से आप उन चीज़ों को एक्सेप्ट कर सकते हैं, आपको ना लाइफ में ये चीज़ सीखने को मिलेगी। क्योंकि जब भी कोई चीज़ आपकी लाइफ में अच्छी होती है या कुछ चीज़ ख़त्म होती है और नई चीज़ शुरू होती है तो आपको वो हमेशा कुछ ना कुछ सिखा के जाती है। आप जो इस महीने में सीखेंगे वो ये सीखेंगे कि आपको उन बातों को उन बातों को ध्यान नहीं देना चाहिए जो कि ना आपके दिमाग को परेशान करती हों या फिर आपकी मानसिक शांति को ख़राब करती हों। आपने एक्चुअली बहुत ही सही कार्ड चुना है जिसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे मैसेजेस आए हैं। आपने चुना है हैप्पी थॉट का कार्ड, और ये कार्ड ना, ये नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हमेशा एक ऐसे पेन की, एक ऐसे दर्द की बात करता है जिसमें ना आप उन चीज़ों को सोचते रहते हैं, उन चीज़ों को सोचते रहते हैं और सोचते रहते हैं। यहाँ पेन तो है, लेकिन ये पेन आता है आपके थॉट्स के साथ में। तो बिल्कुल सही मैसेज चुना है, एकदम अलाइंड आपका ना यहाँ पे जो ये पाइल है, ये कार्ड की रीडिंग है, बिल्कुल अलाइंड है आपके लिए, बिल्कुल एक्यूरेट मैसेजेस हैं यहाँ पे, एक्यूरेट ब्लेसिंग्स हैं यहाँ पे। आपको चूज़ करना है हमेशा उन थॉट्स को, उन मेमोरीज़ को, उन बातों को जो कि आपको एक हैप्पी थॉट देती हूँ या आपको पॉजिटिव थॉट देती हूँ। आपकी लाइफ में ना बहुत कुछ चेंज होने वाला है और ये ना इससे कहीं ना कहीं आप ना मैच्योर हो जाएंगे। जो पिछले काफ़ी समय से आप चीज़ों को उस तरह से नहीं देख पा रहे थे या समझ नहीं पा रहे थे ना, ये महीना आपको एक मैच्योरिटी के लेवल पर लेकर जाएगा, आपको पॉजिटिव करेगा, क्योंकि आपकी लाइफ में एक ऐसी स्टेबिलिटी आएगी जो कि ना आपको बहुत सारी मुसीबतों से निकाल देगी। स्टेबिलिटी आने के साथ साथ आपके परिवार में हैप्पीनेस भी आने वाली है, किसी कोई ना कोई ऐसी खुशी की बात होने वाली है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप प्रॉपर्टी खरीद लें, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप आपकी शादी की बात चल रही हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई भी एक ऐसी बात है जिसमें आपके घर में सेलिब्रेशन की बातें या खुशियों की बातें हो रही हैं, तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपके घर में कोई ना कोई गुड न्यूज़ आ रही है। यहाँ पे आपके लिए नए रास्ते खुल रहे हैं, नए पोर्टल खुल रहे हैं, आपके लिए चीज़ें आगे बढ़ रही हैं और उनमें एक ना ग्रोथ है आपके लिए, जिससे आपकी लाइफ में जो भी स्टेबिलिटी आएगी, जो भी चीज़ें आएंगी, वो आपको एक हैप्पीनेस देके ही जाएंगी। कुछ इस तरह की ब्लेसिंग्स आप लोगों के लिए यहाँ पे रहेंगी। अपनी चीज़ों को, जो भी चीज़ें आप इस महीने में करने की कोशिश करें उसमें हमेशा एक पंक्चुअलिटी रखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये ब्लेसिंग्स आप रिसीव कर सकें, इन ब्लेसिंग्स को आप यूज़ कर सकें, तो देखिए ये हमेशा याद रखिए ब्लेसिंग्स भी तभी काम करती हैं ना जब आप जब आप उनके लिए तैयार होते हैं ना। अगर घर में किसी ने आना है और आपको पता है कि वो रहेगा, तो आप उसके लिए जगह बनाते हैं ना, उसके सोने की व्यवस्था करते हैं, उसके खाने की व्यवस्था करते हैं, चीज़ों को हटाते हैं, चीज़ों को सही करते हैं। इसी तरह से जब आपकी लाइफ में कोई ब्लेसिंग्स आनी है तो अपनी लाइफ को, अपने आप को भी तो उसके लिए आपको तैयार करना होगा ना। तो इसलिए इन चीज़ों को कहा जाता है, इसलिए हमेशा जो नेगेटिव चीज़ें हैं उनको भी सुनना और समझना चाहिए, ताकि आपको ये पता चल सके कि आपको क्या नहीं करना है। जैसे आपको इस पूरे महीने में बिल्कुल भी ऐसे थॉट्स की तरफ फोकस नहीं करना है जो कि आपकी एनर्जी को ड्रेन करे और आपको इस, इस वाली ना नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में लेके जाए। आपको ये नहीं चाहिए। आपकी लाइफ की कोई बड़ी चीज़ यहाँ पे खत्म हो रही है, स्पेसिफिकली आपकी फाइनेंशियल कुछ खत्म हो रहा है, कुछ स्टार्ट हो रहा है। ये स्टार्टिंग आपके बिल्कुल फाइनेंसेस के मैटर में हो रही है। कुछ लोगों के कैरियर चेंज हो रहे हैं, कुछ लोगों के लिए एक ऐसी स्टेबिलिटी आ रही है जो कि उनकी लाइफ की ना एक नई दिशा उनको देगी। तो आपको यही करना है, जब भी आपकी लाइफ में कोई भी ऐसी चीज़ होती है जो कि आपको परेशान करती है, आपको अपने थॉट्स को चेंज करना है, अपने माइंड को चेंज करना है और उसी वक्त आपको पॉजिटिव की तरफ, तरफ ना आपको शिफ्ट होना है। वो आपकी लाइफ का कोई सा भी एरिया हो जिसमें आपको ये दिक्कत हो रही हो और किसी के साथ भी हो रही हो, आपको सिर्फ ना पॉजिटिव चीज़ों की साइड ही फोकस रखना है, वरना आप नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में इस हफ्ते, इस, सॉरी, इस महीने, इस मंथ में आप जा सकते हैं, लेकिन ये आपके अपने ही हाथ में रहेगा कि आप उसमें जाते हैं या आप उसमें बच के रहते हैं। तो ज़रूर देखिएगा कि किस तरह से आप इन चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं। अगर आप इन चीज़ों को बैलेंस कर लेंगे, अगर आप चीज़ों को सही तरीके से करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए चीज़ें बिल्कुल होंगी और सही तरीके से ही होंगी, क्योंकि यहाँ पे ये बात बिल्कुल क्लियर है कि आपको ही अपनी एनर्जीज को बैलेंस यहाँ पे करना होगा। लेट इट गो का मैसेज है, देखिए बहुत क्लियर है, मदर क्वेनियन का मैसेज है। मैंने मैंने पहले ही वैसे बताया है, जिन लोगों ने अगर फुल मून इन वर्गो का वीडियो नहीं देखा है तो बिल्कुल देखिएगा कि वो आपकी किस तरह से हेल्प कर सकता है। ये पूरा महीना चीज़ों को लेट गो करने के लिए ज़रूरी होगा, उन चीज़ों को रिलीज़ करने के लिए लाइफ से बहुत ज़रूरी होगा जो कि आपकी लाइफ में ना वर्थ नहीं करती हैं, जो कि आपकी लाइफ में अब आपको सपोर्ट नहीं करती हैं। तो ये आप करेंगे भी यहाँ पे बहुत क्लियर मैसेज है कि आप उन चीज़ों को करेंगे, लेकिन अगर आप नहीं करेंगे तो फिर अगेन वही है, आपको कुछ चीज़ों से, कुछ बंधनों से ना यहाँ पे मुक्त किया जा रहा है। कुछ ऐसी चीज़ें जिन्होंने आपकी ग्रोथ को पिछले काफ़ी समय से रोक रखा था, तो ये बहुत ना खूबसूरत बात है। फादर, हस्बैंड, ब्रदर, सन, आप में से चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, ये मैटर नहीं करता, आपके फादर, ब्रदर या सन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जो फीमेल्स हैं उनके लिए फादर, हस्बैंड और ब्रदर और सन उनके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मेल एनर्जी यहाँ पे प्रमुख रहेगी आप लोगों के लिए इस महीने में, तो अपनी जो मस्कुलिन एनर्जी है उसको, उसको ना सही रखिएगा। मस्कुलिन एनर्जी का यहाँ पे क्या मतलब है? मस्कुलिन एनर्जी का मतलब यहाँ पे ये है कि जो आपके थॉट पैटर्न है, जो आपके, जो कि आपकी प्रैक्टिकल सोच है, जो कि आपका लाइफ को जीने का तरीका है, यानी कि जिस तरह से, जैसे एक ही मानते हैं ना कि मस्कुलिन जो लोग होते हैं, मेल होते हैं, थोड़े से थोड़े से मजबूत होते हैं, स्ट्रांग होते हैं। हालांकि फीमेल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं, लेकिन मेल्स को जो इनका एक रूप माना जाता है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अपने आप को स्ट्रांग रखना है। आप मेल हैं या फीमेल, ये मैटर नहीं करता। मैं फिर कह रही हूँ, आपको अपनी मस्कुलिन साइड को बहुत स्ट्रांग रखना है, जिससे कि आप बिल्कुल भी डाउन ना हो, क्योंकि ये महीना आपके लिए लाइफ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ लेके आ रहा है और बहुत सारी अपॉर्चुनिटी के साथ साथ ग्रोथ भी लेके आ रहा है। ये कुछ चैनल मैसेजेस हैं जो मैंने आप लोगों के लिए लिए थे, तो देखते हैं कि इसमें से आपके लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं। आपके लिए पहला मैसेज है यहाँ पे वेट का। तो कुछ चीज़ों के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, जो चीज़ें आपके लिए बदल रही हैं, लेकिन वो चीज़ें आपके लिए बिल्कुल बदलेंगी। डेस्टिनी का मैसेज है यहाँ पे, तो बिल्कुल आपकी डेस्टिनी आपके अपने हाथ में है, आपका भाग्य आपके अपने हाथ में है। डेस्टिनी में आपकी वही होता है जो कि आप अपने कर्मों के द्वारा लिखते हैं अपने भाग्य में होना कि हाँ मुझे ये चाहिए, आपके कर्म डेस्टिनी में आते हैं। ब्लेसिंग्स का मैसेज है आपके लिए, बिल्कुल ब्लेसिंग्स तो हैं ही आपके लिए, इन ब्लेसिंग्स को रिसीव कीजिएगा और रिसीविंग मोड में रहिएगा। फॉरगिव का मैसेज है यहाँ पे आपके लिए, चीज़ों को फॉरगिव कीजिएगा ताकि आपके लिए एक ग्रोथ आ सके। पुरानी चीज़ों को, पुरानी बातों को जितना जल्दी हो सके let go कर दीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साउंड का मैसेज है आपके लिए, म्यूजिक बहुत अच्छा रह सकता है, गाने सुनने बहुत अच्छे रह सकते हैं, कोई भी आप जो साउंड की फ्रीक्वेंसीज वगैरह होती हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप सुनते हैं साउंड आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, यानी कि जो भी आप सुनते और समझते हैं वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उस पर इस पूरे महीने ध्यान दें। विज़न का मैसेज है यहाँ पे, तो जो भी आप देख रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, उसके उस पर फोकस कीजिएगा कि आप एक्चुअली क्या देख रहे हैं, सोच रहे हैं और समझ रहे हैं, क्योंकि आपका विज़न इस पूरे महीने में बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अपनी इंट्यूशन पे भी फोकस कीजिएगा, उसके उससे ना आपको एक एक बड़ा विज़न, जैसे मैं आपसे कह ही रही थी ना कि एक बड़ा व्यू देखना चाहिए, ये वही है आपका बड़ा विज़न, बड़ा व्यू होना चाहिए ताकि आप दूर तक चीज़ों को देख सकें, जैसे वहाँ पे यूनिकॉर्न बैठ के दूर तक सनराइज़ को देख रहे हैं। जरूर देखिएगा कि कैसे। लीव का मैसेज है आपके लिए, लीव का मैसेज यही है आपको बता रहा कि चीज़ों को छोड़ दीजिए, आपके लिए यहाँ पे यही मैसेज है, कुछ चीज़ों को छोड़ना ही चाहिए। पीस का मैसेज है यहाँ पे आपके लिए, आपको पीस को चूज़ करना चाहिए। देखिए हमेशा ना लाइफ में चीज़ें तभी तभी ना चीज़ें तभी बदलती हैं, चीज़ें तभी बदलाव में आती हैं जब आप उन चीज़ों को ना होने देते हैं। तो ये महीना आपके लिए बहुत बड़े बदलाव का है, लेकिन कुछ चीज़ों को आपको रिलीज़ करना होगा और उनको जाने देना होगा। जरूर देखिएगा कि आप ये किस तरह से कर पाएंगे। आपका आने वाला महीना बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all. अपने एंजल्स को thank you कहना नहीं भूलिएगा। God bless you.
Welcome pile to, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो जिन लोगों ने भी हैप्पी सरप्राइज का मैसेज चुना था या कार्ड नंबर टू को चुना था, सबसे पहले तो इस कार्ड के बारे में बात करते हैं। ये कार्ड आपको ये बोल रहा है कि आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि आपको सरप्राइज कर देगा और बहुत जल्दी होगा और हैप्पी हैप्पीनेस वाला होगा। यानी कि कोई ऐसा हैप्पी सरप्राइज आपकी लाइफ में आने वाला है या होने वाला है जिससे कि आप खुशी महसूस करेंगे, जिससे आपकी लाइफ में खुशियाँ आएंगी। और आप इसमें ना ये शायद आपके लिए कुछ इस तरह का होगा कि आपकी जैसे बोलते हैं ना कि खुशी से वो आंखें आंखों में एक चमक आ जाती है, ये आप में से कुछ लोगों के लिए इस तरह का की ब्लेसिंग्स होने जा रही हैं आपके एंजल्स की तरफ से। तो ज़रूर रिसीव कीजिएगा अपने लिए इन ब्लेसिंग्स को और उसके लिए तैयार रहिएगा। और तैयार कैसे रहना है, ब्लेसिंग्स आ रही हैं, जैसे कि मैंने अभी पाइल वन को भी बताया था, मैं आपको भी यही बोल रही हूँ। अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है तो आप उसके लिए जगह बनाते हैं, उसके सोने खाने की व्यवस्था करते हैं, अपने घर को डिक्लटर करते हैं और या साफ़ करते हैं कि उसको बुरा ना लगे। इसी तरह से अपनी लाइफ में भी जिन ब्लेसिंग्स को आप बुलाना चाहते हैं, घर में देवी देवता भी रखते हैं या आप जो पवित्र चीज़ें अपने घर में रखते हैं उनके लिए भी तो साफ़ सुथरा घर को रखते हैं ना। इसी तरह से अपनी आत्मा को, अपनी लाइफ को आपको डिक्लटर करना होगा, कुछ चीज़ों को जाने देना होगा, तभी आप उन चीज़ों को रिसीव कर पाएंगे। तो यही हम देखते हैं कि क्या आप लोगों के लिए ब्लेसिंग्स हैं, उनको आप किस तरह से रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत ही क्लियर मैसेज है। सबसे पहले कार्ड से ही ये कार्ड आपको बता रहा है कि अपने आप पे फोकस कीजिए, अपनी इंट्यूशन पे फोकस कीजिए। अगर आपने पिछले काफ़ी समय से कुछ ऐसी चीज़ों में अपने आप को बांध रखा है या अपने विज़न को आप क्लियर नहीं कर पा रहे हैं जो कि आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको अपने उस विज़न को क्लियर करना चाहिए, अपनी इंट्यूशन पे फोकस करना चाहिए। और इस ना महीने आप कर भी पाएंगे। इस आने वाले महीने में ना आप आपके अंदर ना एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, बिल्कुल होगा आपके इस, इस महीने में, क्योंकि ना आप उन चीज़ों को ना अब जैसे किसी चीज़ ने आपको बहुत समय से बांध रखा है या, या कुछ ऐसा कर रखा है कि आप ना स्टक हैं उन चीज़ों में, आपके लिए बहुत ही खूबसूरत कार्ड है यहाँ पे आपकी लाइफ में चीज़ों के बदलने की और बदलाव की बात कर रही हैं। ये बता रही हैं यहाँ पे कि कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में इस तरह से बदलेंगी कि आप उन बुरी सिचुएशन से निकल के या उन स्टक सिचुएशन से निकल के अपनी लाइफ में ना कुछ ऐसा बदलाव लेकर आएंगे कि जिससे आपको भी आश्चर्य होगा और जो आपके आसपास के लोग हैं वो भी ये सोचेंगे कि ये कैसे हो गया। लेकिन आप अब उन सब लोगों को या उन चीज़ों को पीछे छोड़कर आगे निकलने वाले हैं, लेकिन आपको अपनी इंट्यूशन पे फोकस करना ही होगा। जब आप अपनी इंट्यूशन पे फोकस करने करना शुरू कर देंगे, ये ब्लेसिंग्स आपको तभी मिलेंगी जब आप अपने में एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप करेंगे। ये ब्लेसिंग्स आपको तभी मिलेंगी जब आप अपने अंतर्मन की बात को सुनना शुरू कर देंगे। ये ब्लेसिंग्स आपको तब मिलेंगी। साथ ही साथ ये ब्लेसिंग्स आपको तब मिलेंगी जब आप अपने अंदर का जो वो प्यार है ना, वो केयर और शेयर वाला, यानी कि आपका जो अंदर एक इमोशनल साइड है, जब आप उसको फलने फूलने देंगे तब आपके लिए वो चीज़ें होंगी। आप में से हो सकता है कुछ लोग किसी रिलेशन को दोबारा स्टार्ट करना चाहते हो, तो इस, इस आने वाले महीने में बिल्कुल ये पॉसिबल दिखाई दे रहा है कि आप अपनी चीज़ों को बैलेंस करेंगे, अपने रिलेशनशिप को दोबारा भी स्टार्ट कर सकते हैं। जजमेंट का कार्ड है यहाँ पे, आर्चेंजल गैब्रियल अपीयर है यहाँ पे, तो बिल्कुल वो आप लोगों के लिए कुछ चीज़ों के लिए इस तरह की बात कर रहे हैं। कुछ चीज़ों में आपका आपके लिए एक रीस्टार्ट हो रही है, लेकिन ये रीस्टार्ट कब होती है? जब आप अपनी गलतियों को एनालाइज करते हैं, जब आपको ये पता होता है कि आपके लिए चीज़ें बदलाव ला रही हैं लेकिन आप उनको एक्सेप्ट नहीं करते, आप उन चीज़ों को फिर समझ जाते हैं और आप उन चीज़ों को फिर स्टार्ट कर लेते हैं। आपके लिए यहाँ पे आपकी इंट्यूशन को सुनना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि, क्योंकि अ, मुझे जो फील आ रही है ना यहाँ पे आप में से देखिए कुछ लोगों के साथ ये बात रेजोनेट करेगी, जिनके साथ वो रेजोनेट करे ले लीजिएगा, नहीं हो तो ज़बरदस्ती उसको नहीं देखने की कोशिश कीजिएगा। अगर हो सकता है आप में से कोई हस्बैंड वाइफ अपने घर से बहुत समय से अलग रह रहे हों, तो हो सकता है आपके हस्बैंड या फिर आपकी वाइफ उन चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करें या अपनी चीज़ों को रियलाइज़ करें, या फिर आपकी तरफ से अगर कोई गलती हुई हो तो इस, इस वाले टाइम में आप हो सकता है उन चीज़ों को रियलाइज़ करें कि हाँ नहीं चीज़ें ठीक कर लेनी चाहिए। तो कुछ ना कुछ यहाँ पे इस तरह का मुझे ठीक होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कोई ना बेबी के लिए भी सरप्राइज़ है, यानी कि कोई, अ, प्रेगनेंसी से रिलेटेड न्यूज़ भी मुझे आती हुई सुनाई दे रही है। मे बी इस कारण शायद आप लोगों के बीच में कुछ पैचअप हो जाए, कुछ इस तरह का भी हो सकता है कि, अ, बच्चे के आने की खबर सुन के आप लोगों के जो झगड़े हैं या अगर अलग भी नहीं रहते तो भी आप लोगों के जो मनमुटाव हैं वो ख़त्म हो जाएं। कहीं ना कहीं ना आप में से कुछ लोग अपना घर भी छोड़ सकते हैं, अपनी जॉब छोड़ सकते हैं, कुछ ऐसा बड़ा बदलाव अपनी लाइफ में ला सकते हैं जो कि आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ हैप्पीनेस लेके ज़रूर आएगा और आपकी लाइफ में एक ग्रोथ लेकर आएगा। क्योंकि अब जब आप इस चीज़ों को चेंज करेंगे, मैं हमेशा बताती हूँ कि जब, अ, मेजर अरकाना के कार्ड आते हैं ये लाइफ में बड़ी बातों के बारे में बात करते हैं या उन चीज़ों के बारे में बात करते हैं जिससे कि आपकी लाइफ पे बहुत समय तक असर रहेगा, बहुत लंबे समय तक असर रहेगा। तो आपकी लाइफ में क्या असर होने वाला है? आपकी लाइफ में यही असर होने वाला है कि आप चीज़ों को एक रीस्टार्ट करेंगे। बच्चे यहाँ पे मुझे बहुत स्ट्रांगली ना महसूस हो रहे हैं क्योंकि यहाँ तीन कार्ड में चिल्ड्रन, तीन चार कार्ड में चिल्ड्रन अपीयर हैं, तो बिल्कुल बच्चे कुछ लोगों के लिए बहुत यहाँ पे प्रोमिनेंट हो सकते हैं कि बच्चों की वजह से भी आप कुछ डिसीजंस ले लें, लेकिन वो आपके एक हैप्पी लाइफ की स्टार्ट होगी। जैसे कि आपने हैप्पी सरप्राइज के यहाँ पे मैसेज चुना है, बहुत ही ना अलाइन, अ, रीडिंग है ये। पहले पाइल के लिए भी बहुत खूबसूरत कार्ड बिल्कुल जो उन्होंने चुना था उसके अकॉर्डिंग ही आए थे। आपने भी जो यहाँ पे कार्ड चुने हैं बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग ही ना आपके लिए कुछ चीज़ें ना सरप्राइजिंगली चेंज हो रही हैं और बहुत खूबसूरत तरीके से हो रही हैं। आपकी लाइफ का कोई सा भी फील्ड हो सकता है, उसमें आपको अपनी इंट्यूशन जरूर सुननी चाहिए, अपने ऊपर काम करना चाहिए, अपनी, अपनी लाइफ में एक ग्रोथ लाने के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी चीज़ों को एक नए और खूबसूरत नज़रिए से देखें ताकि आपकी चीज़ों में ना एक खूबसूरत बदलाव आ सके, क्योंकि वो मुझे यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये, अ, चाहे आप बिजनेस करते हैं, चाहे आप कोई जॉब करते हैं, अगर आप कहीं पे स्टक हैं तो अब आप आगे निकलने वाले हैं। अगर आप अपने जिस काम को करते हैं उसमें आप अपनी इंट्यूशंस नहीं सुन रहे हैं तो अपनी इंट्यूशंस को सुनिएगा, तब भी आप उन चीज़ों से आगे निकल सकते हैं। अगर आप किसी पढ़ाई के मामले में स्टक हो रहे हैं तो भी अपनी इंट्यूशंस को सुनिए और अपने ना सबकॉन्शियस माइंड के ऊपर काम कीजिए, जिससे आपको चीज़ें याद रहें, जिससे कि आप लॉन्ग समय तक, लॉन्ग, लॉन्ग टाइम तक ना आप उन चीज़ों को अंदर तक ग्रहण कर सकें और उन चीज़ों को ना फिर आप रिफ्लेक्ट कर सकें जब आपका वो एग्ज़ाम का टाइम हो। आप में से कुछ स्टूडेंट्स को ना मेडिटेशन भी ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि आप में से कुछ लोगों का जैसे कंसंट्रेशन वो होता है ना कि, अ, जो ध्यान है वो बहुत जल्दी शायद भंग हो जाता है, या फिर आपका ना वो, अ, एक जगह ना ध्यान नहीं रहता, आप लोगों का ऐसा कि ध्यान भटकता है। अगर ऐसा है तो अपनी इंट्यूशंस को सुनिए, इनके अपने सबकॉन्शियस माइंड पे काम कीजिए, कुछ ना कुछ ऐसी टेक्निक्स ढूंढिए, आप गूगल कर लीजिए, यूट्यूब पे ढूंढ लीजिए, जिससे कि आपको चीज़ों को याद करने में बहुत आसानी रहे। आपके लिए बहुत चीज़ें यहाँ बदल रही हैं और बहुत खूबसूरत तरीके से बदल रही हैं। इस सब कप्स का कार्ड यहाँ पे आपकी लाइफ के किसी इमोशनल फील्ड में कुछ चीज़ों के शुरू होने की बात करता है और आपकी लाइफ में कुछ लोगों के लिए नया ऑफर हो सकता है और कुछ लोगों के लिए ये प्रेगनेंसी की न्यूज़ हो सकती है और कुछ लोगों के लिए उनके रिलेशन एक नई नई जर्नी पे जा रहे हैं, नई तरीके से स्टार्ट हो रही हैं। लेकिन अब जो चीज़ें आपके लिए इस महीने में हो रही हैं वो ऐसी हैं जो कि आपको दर्द और तकलीफ से निकाल कर बाहर ले जाने वाली हैं। लेकिन उसके लिए तैयारी तो आपको करनी ही होगी, यानी कि जो काम आपको बताए गए हैं अगर आप वो करते हैं तो आप उन चीज़ों को रिसीव कर पाएंगे, लेकिन उसके लिए तैयारी कर लीजिएगा और आपके लिए वो चीज़ें बहुत अच्छी और फ्रूटफुल रहेंगी। आपके लिए चाहिए ना बच्चे, बच्चे इन कार्ड्स में ना बहुत सारे, बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे, तो बच्चे शायद बच्चों के साथ टाइम आपको स्पेंड भी करना चाहिए, अपने बच्चों को शायद कोई कहानियाँ सुनानी चाहिए, उनके साथ में कुछ शेयर करना चाहिए। अब कहानियाँ बच्चे बड़े हो गए हैं, उनको कहानियाँ नहीं सुना सकते, तो उनको वो किस्से सुनाइए जिससे वो इंस्पायर हो सकें, जिससे कि ना वो कुछ सीख सकें। यहाँ पे कुछ ना कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे। लेट इट गो का आपके लिए भी मैसेज आया है, पाइल वन में भी यही मैसेज आया था। अगर आपने फुल मून इन वर्गो का वीडियो नहीं देखा है, देखा है तो आपको पता होगा कि क्यों हो रहा है, नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये कार्ड क्लियरली बता रहा है चीज़ों को लेट गो करने का टाइम है। देखिए कुछ चीज़ों को जिन्होंने आपको बांध रखा है, जिन्होंने आपको ना जिन्होंने आपको रोक रखा है, उनको बिल्कुल यहाँ क्लियर करने का आपके लिए वक्त है। Clear and shield your energy, अपनी एनर्जीज को क्लियर कीजिएगा, अपनी एनर्जीज को शील्ड कीजिएगा, ताकि आप ना आप उन चीज़ों से आगे निकल सकें जो कि आपको रोक रही हैं, जो कि आपको बांध रही हैं। आपके लिए ना यहाँ दो कार्ड आपकी इंट्यूशन पे फोकस करने की बात कह रहे हैं, तो अपनी इंट्यूशंस को सुनकर ही आप कोई काम कीजिएगा, किसी के कहने में या, या किसी दबाव में आके आपको नहीं करना है। ये कार्ड एक्चुअली गिर गया था इसलिए मैंने लिया है। यहाँ पे मैंने जो आपके लिए दूसरा कार्ड निकाला है हेल्थ एंड हीलिंग का, ये कार्ड आपको बता रहा है कि आपकी अगर हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आपको अपने एंजल से रिक्वेस्ट करनी चाहिए, अपने गार्जियन एंजल से कीजिए या आर्च एंजल राफेल से कीजिए कि आपको हीलिंग की नीड है। आर्च एंजल गैब्रियल भी यहाँ पे अपीयर हैं आपकी रीडिंग में और आपको यही कहा जा रहा है कि हीलिंग को रिसीव कीजिए और अपने आप को हील कीजिए ताकि आप ठीक हो सकें। यहाँ पे इसमें है कुछ चैनल मैसेजेस जो कि मैंने निकाले थे और बनाए थे ये कार्ड आप लोगों के लिए। इनसे रिलेटेड मैंने ना इन कार्ड्स को जब मैंने बनाया है तो इनसे रिलेटेड ना मैंने मैसेजेस भी लिए हैं, तो हर कार्ड का ना अपना एक अलग मतलब है। देखते हैं आप लोगों के लिए किस तरह के यहाँ पे मैसेजेस आ रहे हैं। आपके लिए मैसेज है येस का। अगर आपके मन में किसी पर्टिकुलर सिचुएशन को लेके बात आई है, ये चल रही है कि ये रीडिंग उससे रिलेटेड हो सकती है, तो येस का जवाब है आपको चीज़ों में अब काम करना चाहिए। फॉलो का आपके लिए मैसेज है, बिल्कुल फॉलो कीजिए, अपनी जो भी इंट्यूशंस हैं उनको फॉलो कीजिए, जिन जो चीज़ें लाइफ में आपको आगे ले जा रही हैं अपने उस बात को फॉलो कीजिए, रुक के नहीं रहिए। मूव का कार्ड है, बिल्कुल आपको मूव करना ही होगा। बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है एक्चुअली, बहुत ही ना जैसे पहले पाइल में आई थी ऐसी ही आई है। एंजल्स की पूरी ब्लेसिंग्स हैं आज की रीडिंग पे। प्योरिटी का मैसेज है, बहुत प्योर इंसान हैं आप और बहुत प्योर और भी हो सकते हैं अगर आप इस तरह की नेगेटिव एनर्जीज को अपनी लाइफ से जाने दें जिन्होंने आपको रोक रखा है। रिलैक्स, आपके लिए चीज़ें चेंज हो रही हैं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि उनमें टाइम लग रहा है लेकिन चीज़ें चेंज हो रही हैं। लेसन्स का यहाँ पे मैसेज है आपके लिए, कुछ चीज़ें ये क्योंकि एक्चुअली कार्मिक कार्ड है ना और लेसन्स का यहाँ पे आया है आपके लिए, ये एक लर्निंग लेसन की तरह रहा होगा, ये जो सारा टाइम पीरियड रहा होगा, या ये कुछ चीज़ें आपको सिखा कर गया है। आपने अपनी सीख, अपनी चीज़ें ना सीख ली हैं लाइफ की बहुत बड़ी बड़ी, तो चीज़ें अब आपके लिए चेंज हो रही हैं, उन्हें ना ग्रेसफुली एक्सेप्ट कीजिए, क्योंकि अपनी लाइफ में चेंज को एक्सेप्ट करना भी बहुत बड़ी बात होती है। क्रिएट का मैसेज है यहाँ पे, तो अपनी लाइफ की, अप, अपनी लाइफ को ना आप नए तरीके से क्रिएट कीजिए, अपनी लाइफ में एक नयापन लेके आइए ताकि आप उन खुशियों को ना महसूस कर सकें। अपनी लाइफ को ना क्रिएट कीजिए, आपके हाथ में है इस महीने। डिवाइन का मैसेज है, बिल्कुल डिवाइन की ब्लेसिंग्स हैं आपके साथ में और आपको कनेक्टेड भी रहना चाहिए। मेडिटेशन आप में से कुछ लोगों का करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप अपनी इंट्यूशंस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो मेडिटेशन आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। व्यू का मैसेज है यहाँ पे, तो आपको हमेशा अपने व्यू को क्लियर रखना चाहिए और उन चीज़ों को देखना चाहिए जो आपके आसपास घटित हो रही हैं। होप कि आपको एंजल्स ब्लेसिंग बहुत खूबसूरत तरीके से रिसीव हो और आप उन्हें कर पाएँ। मेरी यही आप लोगों के लिए प्रेयर है कि जो भी आपकी लाइफ में बदलाव आए इस महीने, वो आपकी लाइफ में एक खूबसूरती और, और खुशहाली लेकर आए। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो, आपका आने वाला महीना बहुत बहुत शुभ हो। अपने एंजल्स को, आर्च एंजल गैब्रियल को, आर्च एंजल राफेल को, अपने गार्डियन एंजल्स को thank you कहना नहीं भूलिएगा कमेंट बॉक्स में। आपका आने वाला समय बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all. Pile three, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो आइए देख लेते हैं जिन लोगों ने भी कार्ड नंबर थ्री को चुना था या थैंकफुल के कार्ड को चुना था, उनके लिए क्या मैसेजेस यहाँ पे आ रहे हैं। तो सबसे पहले इसी कार्ड के बारे में बात करते हैं। ये कार्ड आपसे कह रहा है कि think about the people and places you you are grateful for, यानी कि आप उन लोगों के लिए, उन जगहों के लिए, उन रिश्तों के लिए उनको थैंक यू कहिए, उन लोगों के बारे में सोचिए, थैंकफुल रहिए, ग्रेटफुल रहिए कि जो लोग आपकी लाइफ का हिस्सा हैं उनके बारे में सोचकर आपको हमेशा खुशी होना चाहिए। क्योंकि जब आप चीज़ों के लिए थैंकफुल होते हैं, जब आप चीज़ों के लिए ग्रेटफुल फील करते हैं, तो ईश्वर, ब्रह्मांड, यूनिवर्स आपको वो और भी मौके देता है जिससे कि आप उसको धन्यवाद दे सकते हैं। क्योंकि लाइक अट्रैक्ट लाइक, अच्छा देंगे तो अच्छा मिलेगा। चीज़ों के लिए धन्यवाद देंगे, उन चीज़ों को, उन चीज़ों में खुशी महसूस कर पाएंगे, तो ईश्वर आपको और ऐसे मौके देता है जिसमें कि आपको खुश होने का मौका मिलेगा। और देखिए कितना खूबसूरत मौका है, बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है आज की रीडिंग करके मैं तो बहुत खुश हूँ, क्योंकि एंजल्स की पूरी ब्लेसिंग्स हैं। जिन लोगों ने जिस तरह के कार्ड चुने हैं उनके लिए कार्ड्स में मैसेज भी वैसे ही आए हैं। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि जो उससे अलाइन ना हो। बहुत ही खूबसूरत रीडिंग हुई है आपकी। एंजल्स यहाँ पे आपको इस आने वाले मंथ में एक विक्ट्री दे रहे हैं, आपके काम को पहचान दे रहे हैं। इसके लिए तो आपको ग्रेटिट्यूड उनको करना ही चाहिए। जब लोग आपकी चीज़ों को जानते हैं, जब ना आप में एक शान वाली, शान वाली चीज़ें आती हैं कि हाँ मैंने इस काम को किया है, जब ना गर्व से आपका सीना फूल जाता है, जब आपको अपनी किए हुई चीज़ों पे ना एक गर्व महसूस होता है, जब, जब आपको उन चीज़ों के द्वारा मान सम्मान मिलता है, जब आपको लोग ना रिकग्नाइज़ करते हैं, जब आपको लोग उस पहचान को, वो पहचान आपको मिलती है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो आपके लिए कुछ इस तरह की ब्लेसिंग्स हैं कि आपकी एक ग्रोथ हो रही है और आप उन चीज़ों में से बाहर निकल रहे हैं। आप उन चीज़ों से बाहर जब बाहर निकल रहे हैं जिन चीज़ों में आप फंसे हुए थे। लेकिन मैंने अभी पाइल वन और पाइल टू को भी यही बात कही थी, मैं आपको भी यही बात कह रही हूँ। जिस तरह से हमारे घर में, ये एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है जिससे ना आप समझ सकते हैं, क्योंकि ये हर इंसान के साथ में होता है। जैसे हमारे घर में कोई मेहमान आता है, हमें पता है कि वो रात को हमारे यहाँ पे रुकेगा, हम उसके लिए बिस्तर की व्यवस्था करते हैं, हम उसके लिए जगह की व्यवस्था करते हैं, खाने पीने की व्यवस्था करते हैं, हम उसके रहने ओढ़ने खाने पीने सब चीज़ों को देखते हैं कि सब चीज़ें ठीक हो, हमारा व्यवहार सही हो, उसको आने में खुशी हो, उसको कोई दुख ना हो, है ना, तो वो एक अच्छी मेमोरी लेकर जाए। इसी तरह से आपको भी अगर ये ब्लेसिंग्स रिसीव करनी है तो अपनी लाइफ से आपको उन ब्लेसिंग्स के लिए जगह बनानी पड़ेगी, उन चीज़ों को हटाना पड़ेगा जो उसमें बाधा आ रही है, है ना, जिसकी वजह से उन चीज़ों में रुकावट आ रही है, जो चीज़ें उसमें एक नेगेटिविटी डाल रही हैं, इन सब चीज़ों पर भी तो काम करना पड़ेगा ना, उसके बिना कैसे ब्लेसिंग्स आ जाएंगी। तो यहाँ पर अगर आप कुछ चीज़ों में बंधे हुए हैं और उन चीज़ों से ना आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, अब ये बंधा हुआ कैसे हो सकती है चीज़? कोई ऐसी चीज़ है जिसमें ना, जिससे कि जिसकी आपको ना या तो आदत है, या फिर आप कुछ चीज़ों को अगर पंक्चुअलिटी से नहीं करते हैं, या फिर किसी किसी ना एक ही तरीके से आप चीज़ों को करते हैं, आप अपने नज़रिए को या अपने अपने व्यवहार को, अपने नज़रिए को, अपनी सोच को अगर आप किसी चीज़ में बदलने के लिए तैयार नहीं हैं, तो ये ब्लेसिंग्स पाने में आपको बाधा होगी ही होगी। क्योंकि आपके लिए ना चीज़ें यहाँ पे बदल रही हैं, आपके लिए कोई गुड न्यूज़ भी आ रही है, आपके लिए कोई मैसेज भी आ सकता है, आप किसी तरह की कोई यात्रा भी कर सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले उन चीज़ों से बाहर निकलना होगा जो कि आपको बांध के बैठी हैं, जो कि आपके लिए ना एक एडिक्शन की तरह हो सकती हैं, जो कि आपकी हैप्पीनेस में। और ये ना जब भी ये कोई, जब भी डेविल का कार्ड आता है ना, ये कार्ड देखिए नॉर्मली टैरो के, ट्रेडिशनल टैरो के अंदर इसका एक ही मतलब है कि ये एडिक्शंस को बताता है, ये लस्ट को बताता है, ये बताता है उन बातों को जो कि आपको बांध लेती हैं, आपको जिन चीज़ों की हैबिट पड़ जाती है और उन चीज़ों से ना आप बाहर नहीं आ पाती। ये है आपकी लाइफ में वो बाधा। तो अब आप देखिएगा कि आपकी लाइफ का वो कौन सा फील्ड है जिसमें ये बाधा आपको है और आपकी वो कौन सी चीज़ है जिसमें ना आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, जिसमें आपके काम को मान सम्मान मिलना चाहिए, या अगर आपको शादी करनी है तो आपकी शादी होनी चाहिए, अगर आप टीम वर्क में हैं तो आपको उस, या दोस्तों के बीच में है, लोगों के बीच में है, जब आपको पहचाना जाना चाहिए आपकी योग्यता की वजह से। तो ये सब चीज़ें तब होती हैं जब अपनी, ये आपके लिए ना रुकावट है, ये बता रहा है कार्ड कि आपको इस चीज़ से बाहर निकलना होगा। तो ये अब आपको देखना होगा कि ये आपकी लाइफ का वो कौन सा एरिया है जिसमें कि इन चीज़ों में आपको रुकावट आ रही है। और अगर आपकी किसी चीज़ को, जैसे वो होता है ना कि रिकॉग्नाइज़ किया जाता है, ये पहचान आपको मिलती है किसी चीज़ से, तो आपको ये भी नहीं करना है कि आप उसी में स्टक हो जाएं। आपको ना आगे ग्रोथ करने के बारे में सोचना है, यानी कि अपनी चीज़ों को बिल्कुल अपनी ब्लेसिंग्स को एंजॉय कीजिए, लेकिन यहाँ पे आपको उस सिर्फ उस भी ब्लेसिंग्स के अंदर स्टक नहीं होने के लिए कहा जा रहा है कि सिर्फ उसमें स्टक नहीं होना है, आपको उससे आगे निकलना है। आप अगर उसमें स्टक होते हैं तो और भी ज़्यादा जो मिलने वाला है ना आपको, उसमें कहीं ना कहीं आप फंस जाएंगे। और हमेशा शायद आपके लिए थैंकफुल का मैसेज आया भी इसीलिए ही है, क्योंकि जब आपको रिकॉग्नाइजेशन मिलेगा, है ना, जब आप चीज़ें करेंगे, जब आपके लिए ग्रोथ वाली बात होगी, तो यहाँ पे ये कार्ड ना हमेशा इंसान को ना एक बात बताता है जो उसे कभी नहीं भूलनी चाहिए। ये कार्ड बताता है टीम वर्क को, ये बताता है उस इंसान की पहचान को जिसे और लोगों ने सपोर्ट किया है, जिसे और लोगों ने सहारा भी दिया है, जिसे और लोगों ने उसकी ग्रोथ करने में मदद की है। ये बात अगर आप नहीं भूलेंगे, इसलिए आपके लिए थैंकफुल का मैसेज आया है कि उन लोगों के लिए आपको थैंकफुल रहना चाहिए, ग्रेटफुल रहना चाहिए जिन लोगों ने आपको सहयोग किया या जिन लोगों ने ना आपका साथ दिया। इसलिए आपके लिए थैंकफुल का मैसेज आया है कि आप उन लोगों के लिए ग्रेटिट्यूड फील करें, आप इस बंधन में बंध के ना रह जाएँ। इसलिए आपके एंजल्स आपको यही कह रहे हैं कि उन चीज़ों से बाहर भी निकल के देखिएगा, उसमें स्टक नहीं होना। अगर आपको ये लगता है कि ये सफलता सिर्फ आपकी है तो आप इसमें स्टक हो जाएंगे, लेकिन जब आप उन लोगों को thank you कहेंगे, जब आप उन लोगों के रियल में दिल से ग्रेटफुल होंगे, आपको लगेगा कि हाँ, इन लोगों ने मेरी मदद की है और इनकी वजह से भी, इनके सहयोग से भी मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ या पहुँची हूँ या मुझे ये सफलता मिली है। तो ईश्वर आपको और भी मौके देगा ग्रेटफुल होने के, थैंकफुल होने के। तो ज़रूर देखिएगा कि आपके साथ ये बात किस तरह से रेजोनेट होती है। आपकी लाइफ में आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है उनकी ना तनख्वाह वगैरह में बढ़ोतरी हो, आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है उनके परिवार में कोई ऐसी खुशी की बात हो, क्योंकि परिवार की खुशियाँ भी बहुत मैटर कर रही हैं यहाँ पे। और ये कुछ ना आप, आप में से कुछ लोगों की शादी भी हो सकती है कि शादी की बात हो रही हो, इस आने वाले महीने में शादी की कुछ तैयारियां करने की कोशिश हो, आपके कोई रिश्ते पक्के हो रहे हों, या फिर कोई इस तरह की गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए आ रही है जिससे ना परिवार में एक खुशियों का माहौल बन जाएगा और खुशियां ही खुशियां यहाँ पे नज़र आ रही हैं। फाइनेंसेस की चीज़ें भी आपकी इस वाले मंथ में बहुत अच्छी रहने वाली हैं, एक ना हैप्पीनेस रहने वाली है ओवरऑल आपके परिवार में, और वो हर चीज़ रहने वाली है जिससे कि एक परिवार सुरक्षित महसूस करता है, जिससे कि एक परिवार खुशहाली महसूस करता है। नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, बहुत खूबसूरत कार्ड है यहाँ पे। ये कार्ड आपको ये कह रहा है कि आपको ना प्यार से कैसे व्यवहार करना है ये आपको सीखना ही होगा। अगर आप किसी चीज़ में प्यार से व्यवहार नहीं करते हैं या फिर आपको ये लगता है कि प्यार ज़रूरी नहीं है, अगर आपको ये लगता है कि प्यार ज़रूरी नहीं है तो आपको ये समझना चाहिए कि प्यार आपके लिए ज़रूरी है और बहुत ही ज़रूरी है। बहुत ज़रूरत रहती है इंसान को प्यार की, बिना प्यार के इंसान कुछ नहीं होता। और यहाँ पे आपको मैं अब आपकी पाइल में आपको एक कमाल की बात बताती हूँ। आपके लिए यहाँ द डेविल का कार्ड है और यहाँ पे द लवर्स का कार्ड है। ये दोनों कार्ड ना जस्ट एक दूसरे के देखने में दोनों कार्ड एक जैसे हैं लेकिन जस्ट ऑपोजिट हैं। यहाँ पे आर्च एंजल गैब्रियल है और यहाँ पे वो डेविल है जो कि इंसान के दिमाग को रूल करता है, और यहाँ पे आर्च एंजल गैब्रियल हैं जो कि सोलमेट रिलेशनशिप को ब्लेस करते हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप ना किसी ऐसे रिलेशन में बंधे हुए हों जिसमें ना आप अपने आप को स्ट्रक महसूस कर रहे हों या आप ना उसमें खुशी नहीं महसूस करते हों। अगर आप हस्बैंड वाइफ नहीं हैं तो आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो आपको उस रिलेशनशिप के बारे में एक बार ज़रूर सोचना चाहिए कि कहीं वो आपके लिए कोई एडिक्शन तो नहीं है, कहीं सिर्फ इसलिए तो आप उस रिश्ते में नहीं हैं कि आपको उसकी आदत है और आप उन चीज़ों को छोड़ना नहीं चाहते क्योंकि आपको पर्सन की ऐसी आदत पड़ गई है कि अब आप उसके बिना रह नहीं सकते। अगर ऐसा है तो दोबारा इसे रिकंसिडर कीजिएगा, इन सारी चीज़ों को एक बार देखिएगा कि आपके लिए चीज़ें किस तरह से खुशहाल हो सकती हैं और किस तरह से बदलती हैं। आप ना इस महीने में जो सबसे बड़ी बात सीखेंगे वो ये सीखेंगे कि रिश्तों में ना प्यार होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
एक हैप्पीनेस होनी ज़रूरी होती है और आप इस चीज़ से ना एक बहुत बड़ा सबक लेंगे इस आने वाले महीने में और ये आपकी लाइफ में खुशियाँ ही लेकर आएगा, क्योंकि नाइट ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पे एक ऐसे ऑफर की बात करता है जब ना आपकी लाइफ में एक खुशी का माहौल होता है, एक हैप्पीनेस का माहौल होता है, जब आप चीज़ों को एंजॉय करते हैं। आप में से हो सकता है कुछ लोग ना एक रिलेशन से दूसरे रिलेशन में चले जाएँ, किसी का कोई ऑफर आपको आ जाए या फिर आप सामने से ना खुद ही किसी को ऑफर कर दें। आप में से कुछ लोग ना, अगर आप हस्बैंड वाइफ नहीं हैं तो ये बात उन लोगों के लिए जो हस्बैंड वाइफ नहीं है, तो अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं तो यहाँ पे अगर आपके रिलेशन ऐसे हैं तो आपको उन चीज़ों में ये देखने की कोशिश करनी चाहिए कि आपके रिलेशन में वो प्यार क्यों नहीं है, है ना। वो प्यार लाने के लिए आपको ना अपने अपने लिए एक तो आर्चएंजल राफेल से आपको प्रेयर करनी चाहिए कि आपका रिलेशन हील हो, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ है कि आपको सामने से ना जो जैसे ये ऑफर कर रहे हैं ना कप इनके हाथ में और ये लेके जा रहे हैं, ऐसे ही आपको अपनी तरफ से भी अपनी साइड से भी उस प्यार को ऑफर करना चाहिए अपने पार्टनर को, जिससे कि ना एक हारमोनी और एक बैलेंस आप लोगों के रिलेशन में आ सके, क्योंकि यहाँ ना एक बैलेंस में कमी दिखाई दे रही है आपके रिलेशन में। अगर आप अपनी तरफ से कोई अप्रोच करते हैं और उन चीज़ों में थोड़ा सा प्यार, जैसे ना प्यार भरते हैं या प्यार लाने की कोशिश करते हैं, तो भी आपकी लाइफ में चीज़ें, जो मैरिड लोग हैं उनकी लाइफ में चीज़ें काफ़ी हद तक चेंज हो जाएंगी। आप में से जिन जो लोग रिलेशनशिप के अंदर हैं ना, किसी तरह के आप लोगों का रिश्ता ना एक बहुत ही बड़ा या तो टर्न ले सकता है कि आपको आपके रिलेशन में ना वाकई में ही प्यार आ जाए, ऐसा कुछ हो सकता है यहाँ पे। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ऐसा है कि अगर आप बहुत ज़्यादा एब्यूजिव रिलेशनशिप में हैं या पार्टनर आपका ना बहुत ज़्यादा आपके पीछे पड़ा रहता है और हमेशा 24 घंटे आपके आप पे निगरानी रखता है, तो वो इंसान आपके जीवन से जा सकता है, क्योंकि इस महीने आप उसे छोड़ने का डिसीज़न ले लेंगे और आगे जाके आप सोलमेट वाले किसी ऐसे पर्सन के साथ में अपनी लाइफ को जोड़ने की कोशिश करेंगे, जिस आप ही करेंगे, एक्चुअली आप ही छोड़ेंगे और आप ही जोड़ेंगे, क्योंकि जिस इंसान, अगर कोई ऐसा इंसान है आपकी लाइफ में जिसके साथ में आपको सिर्फ उसकी आदत है और बहुत परेशान है आप उसके साथ में, तो आप ही उस रिश्ते से आगे बढ़ेंगे और आप किसी ऐसे इंसान को प्यार का प्याला ऑफर करने वाले हैं जिस जो कि ना आपका एक सोलमेट हो सकता है। लेकिन सोलमेट रिलेशनशिप के साथ में एक बात हमेशा याद रखिएगा, जहाँ पे कभी कभी ज़्यादा प्यार होता है वहाँ पे ना बहुत ज़्यादा झगड़े भी होने लग जाते हैं। तो अगर आपके रिलेशनशिप में ऐसा है तो भी उसको एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से, ये कार्ड म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की बात करता है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से अपने रिलेशनशिप को ठीक करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि अगर थोड़ी बहुत चीज़ें आपकी अंडरस्टैंडिंग से ठीक हो सकती हैं तो ये कार्ड आपको बोल रहा है कि हाँ वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। आपको थैंकफुल किस चीज़ का होना चाहिए? आपको ना अपने ऐसे पार्टनर का भी थैंकफुल होना चाहिए इस महीने में। क्यों होना चाहिए? अगर ये पार्टनर नहीं है, आपका कोई ऐसा बॉस है, अगर ये आपके कोई ऐसे दोस्त हैं, आपकी कोई ऐसी हैबिट है, आप उन चीज़ों से ना बाहर निकलने वाले हैं, उन चीज़ों को छोड़ने वाले हैं, क्योंकि ना कोई एक झटका लगेगा आपको इस महीने इस तरह का, जो कि आपको ना एक सबक सिखाएगा कि आपको प्यार चाहिए रिश्तों में, सम्मान चाहिए रिश्तों में या लाइफ में या उन जगहों पर जहाँ पर आपका सम्मान नहीं किया जा रहा है। आप ये बहुत बड़ी चीज़ सीखेंगे भी और आप इस चीज़ को डिसाइड भी करेंगे या आप करेंगे, क्योंकि आपकी लाइफ ना टर्न हो रही है बहुत ना, आपकी लाइफ में कुछ एंडिंग्स और कुछ बिगनिंग्स हो रही हैं और बहुत खुशी और हैप्पीनेस ना स्पेसिफिकली आपकी इमोशनल फील्ड में कुछ ऐसा बड़ा होने जा रहा है जिससे कि आपकी लाइफ काफ़ी हद तक चेंज होने वाली है और अच्छे के लिए होगी। आपको इस चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं है कि अच्छे के लिए नहीं होगी, अच्छे के लिए होगी, लेकिन यहाँ पे करना आपको ही होगा। इस वाली एनर्जी से आपको बाहर निकल जाना चाहिए। अगर ये कोई इंसान नहीं है, ऐसी सिचुएशन है आपके लिए, कोई ऐसा पैटर्न है आपका, कोई ऐसी हैबिट है, लाइफ का कोई सा भी एरिया हो सकता है आपकी, अगर कोई ऐसी चीज़ है जिसमें आप स्टक हैं और अपने आप को चेंज करने को या चाहते हुए भी और जानते हुए भी उससे बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं है, तो यही वो डेविल है जिसने आपको जंजीरों में जकड़ रखा है। इससे आपको ही बाहर निकलना है। आप ना बार बार उन चीज़ों के लिए अफर्मेशंस पढ़िएगा जिनके लिए आप थैंकफुल हैं अपनी लाइफ में, हर छोटी से छोटी चीज़ के लिए जो भी आपकी लाइफ में आपके घर में अवेलेबल है, आपको जो भी आपके आसपास आपको अवेलेबल है, जिन भी चीज़ों में ना आप महसूस करते हैं खुशियाँ। देखिए मैं आपसे कह रही थी ना, आप बाहर निकलेंगे, देखिए आपके लिए ऑरेकल कार्ड से भी यहाँ पे एंजल्स की तरफ से फ्रीडम का मैसेज आया है। आप अपनी लाइफ में कुछ चीज़ों में फ्री होने वाले हैं, आपको ये फ्रीडम चाहिए क्योंकि आपकी सोल ना इस चीज़ के लिए तड़प रही है। हो सकता है कि रिश्ते में रहते हुए भी आप बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस करते हो, आप सिर्फ उन यादों में ही रह जाते हो जो कि ना आपके लिए कभी एक हैप्पी मेमोरी की तरह थी, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपकी लाइफ में चेंज हो रही हैं और आपके भले के लिए हो रही हैं। आपके लिए यहाँ पे जो मैसेज आ रहा है एंजल्स की तरफ से, स्पिरिचुअल लॉ ऑफ अट्रैक्शन, तो बिल्कुल लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ कीजिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के साथ में ना हमेशा एक बात याद रखिए, लोगों के मैनिफेस्ट नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के साथ में एक्शन करना भूल जाते हैं। बिना एक्शन के आपका लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। जहाँ पे आपको चेंजेस करने हैं, जहाँ पे आपको बदलाव लाने हैं, चाहे वो आपका बिजनेस हो, जॉब हो, पढ़ाई हो, आपका लाइफ का कोई हॉबी हो या आपके रिश्ते हो, उसमें ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो भी आप लाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें जो एक्शन स्टेप आपको लेने हैं वो ज़रूर आप लें। अगर आप वो नहीं लेते हैं तो अच्छे से अच्छा लॉ ऑफ अट्रैक्शन की कोई भी विधि ना फेल हो जाती है। तो ज़रूर देखिएगा कि आप ये चीज़ें कर पाएँ। और यहाँ पे हैं कुछ चैनल मैसेजेस जो कि मैंने आप लोगों के लिए लिए थे। यहाँ पे इन छोटे छोटे कार्ड्स को जब मैंने बनाया था तो ये चैनल मैसेजेस मैंने लिए थे आप लोगों के लिए। देखते हैं कि क्या हेल्प मिलती है आपको इनसे। आपके लिए तो बहुत सारे आ गए। आपके लिए पहला मैसेज है ट्रुथ का, तो आपको कुछ सच्चाइयों को देखने की ज़रूरत रहेगी इसमें। पास्ट का मैसेज है यहाँ पे, कुछ चीज़ों को पास्ट में आपके लिए छोड़ना बहुत ज़रूरी होगा। उन चीज़ों उन चीज़ों से अलग होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा जो आपकी लाइफ में ना आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। फेथ का मैसेज है यहाँ पे आपके लिए, आपको उन चीज़ों पे ट्रस्ट रखना चाहिए, फेथ रखना चाहिए जो कि आपकी लाइफ में ना ईश्वर आपको दे रहा है। हमेशा ग्रेटिट्यूड की फीलिंग में रहिए। विजडम, अपने विजडम को यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे आपको अपने ज्ञान से ये देखना ही होगा कि आपके लिए चीज़ें कैसी हो रही हैं। और आप में से कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है ये चीज़ कि आप में से कुछ लोगों को ना कुछ चीज़ों के बारे में जानकारी लेनी जरूर ज़रूरी है और उनको आपको करना ही चाहिए। स्पेशल का मैसेज है यहाँ पे, इसके साथ पहला मैसेज यही है कि आप बहुत स्पेशल हैं ईश्वर के लिए। दूसरा मैसेज ये है कि आपकी लाइफ में कुछ स्पेशल होने वाला है, कोई स्पेशल पर्सन आपकी लाइफ में नाइट ऑफ कप्स के साथ एंट्री करने वाला है, तैयार रहिए उसके साथ। उसके लिए लिसन का मैसेज है यहाँ पे, अपनी इंट्यूशन पे फोकस रखिएगा। जो भी आपसे कहा जा रहा है और या आसपास आपकी चीज़ें हो रही हैं उनको बहुत ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिएगा ताकि आप उन चीज़ों को समझ सकें जिन चीज़ों में आपको एक्शंस लेनी है। कनेक्शन का यहाँ पे मैसेज है आपके लिए, एक कनेक्शन आपको बनाए रखना चाहिए। ये एक सोलमेट कनेक्शन की बात भी कर रहा है, क्योंकि ये सोलमेट कनेक्शन की बात करता है तो बिल्कुल एक कनेक्शन आपके लिए यहाँ पे बनता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है।
डेस्टिनी का <laughs> मैसेज है आपके लिए, आपकी डेस्टिनी डेफिनेटली चेंज होने वाली है और शायद ये जो कनेक्शन है ये डेस्टिनी में है आपकी। ब्लेसिंग्स का मैसेज है, ब्लेसिंग्स का वीडियो है, ब्लेसिंग्स ही आपके लिए आ गई हैं, तो आपके ऊपर बिल्कुल एंजल्स की ब्लेसिंग्स हैं। यहाँ पे फॉरगिव का मैसेज है। आपको अपने, जो मैं कह रही थी ना कि आपको ऐसे पार्टनर को भी थैंक यू कहना चाहिए, अपनी उस हैबिट को, अपनी उन चीज़ों को भी, अगर आप इनको छोड़कर बाहर निकलते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आपकी लाइफ में ये नेगेटिव चीज़ नहीं होती तो आपको कैसे पता चलता कि पॉजिटिव क्या है और आपको लाइफ में अच्छा क्या चाहिए। फॉरगिव कर दीजिएगा उन लोगों को जिन्होंने आपको हर्ट किया है, या उन चीज़ों को माफ़ कर दीजिए और थैंकफुल रहिए उस एनर्जी का जो कि आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लेके आती है। स्टॉप का मैसेज है, आपको अब कहीं रुकना चाहिए, रुक कर अपनी चीज़ों को देखना चाहिए। कंट्रोल का मैसेज है, आपको अपने हाथ में अपनी लाइफ का कंट्रोल लेना चाहिए। लव का मैसेज है, मैंने तो आपको पहले ही कहा है, लव की एनर्जी से बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है आज की, बहुत खूबसूरत रीडिंग है। प्रेजेंट का मूवमेंट आपके लिए यहाँ पे मैसेज है, प्रेजेंट मूवमेंट में जी आप, आपको जीना चाहिए। अगर आप पास्ट की कुछ यादों में स्टक हैं, अगर ये आपके लिए कोई इंसान नहीं है, कोई ऐसी यादें हैं, तो आप बिल्कुल अपने प्रेजेंट को ख़राब कर रहे हैं। आपको अपने प्रेजेंट को या प्रेजेंट में जीते हुए ना आपको अपने फ्यूचर को ब्राइट बनाना चाहिए और पास्ट को वहीं छोड़ देना चाहिए जो कि आपकी लाइफ में ना अब कोई महत्व नहीं रखता। आपको सिर्फ उसमें ना थैंकफुल होना चाहिए उस एनर्जी का जो कि आपकी लाइफ में एक ग्रोथ लेकर आई और आपको उसने आगे बढ़ने का मौका दिया। बहुत ही खूबसूरत रीडिंग हुई है आपकी। मैं आप सबकी आभारी हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतनी खूबसूरत रीडिंग करने का मौका दिया और बहुत ही अलाइंड रीडिंग थी और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। ये महीना आप सब लोगों के लिए बहुत बहुत शुभ हो। जरूर देखिएगा कि इन, इन एंजल्स ब्लेसिंग्स का आप किस तरह से लाभ उठा सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अपने एंजल्स को थैंक यू कहना नहीं भूलिएगा। Thank you so very much. God bless you all.